Sirpur एक निर्वाचन क्षेत्र के रूप में बहुजनवाद से सराबोर है। तेलंगाना बसपा प्रमुख R S Praveen Kumar ने घोषणा की जब वह तेलंगाना के कोमाराम भीम आसिफाबाद जिले में स्थित Sirpur की राजनीति के बारे में बताते हैं। जुलाई में कुमार ने सभी को आश्चर्यचकित कर दिया जब उन्होंने 30 नवंबर को होने वाले तेलंगाना विधानसभा चुनावों के लिए Sirpur से अपनी उम्मीदवारी की घोषणा की। घोषणा होने तक यह अनुमान लगाया गया था कि वह जोगुलंबा के दो निर्वाचन क्षेत्रों में से एक आलमपुर से चुनाव लड़ेंगे, गढ़वाल जिला और कुमार का गृह क्षेत्र। बसपा सदस्यों ने उनके निर्वाचन क्षेत्र को चुनने के लिए विभिन्न कारण बताए। बसपा की IT cell की सदस्य पल्लवी का कहना है कि अनारक्षित निर्वाचन क्षेत्र Sirpur के निवासियों ने प्रवीण से चुनाव लड़ने के लिए कहा और वह सहमत हो गए। एक अन्य सदस्य अरुणा क्वीन का कहना है कि यह निर्वाचन क्षेत्र एक उपयुक्त विकल्प है क्योंकि यह महाराष्ट्र की सीमा से सटा हुआ है और एक मजबूत बहुजन लहर प्रवीण की जीत सुनिश्चित करेगी। पूर्व आईपीएस अधिकारी कुमार को Telangana social welfare residential educational institution society TSWS के सचिव के रूप में हाशिए पर रहने वाले छात्रों के उत्थान में उनके काम के लिए जाना जाता है। वह अनुसूचित जाति मडिगा समुदाय के भी सदस्य हैं। जुलाई में उनकी घोषणा के बाद स्थानीय मीडिया ने उनके Sirpur चुनाव को साहसिक विकल्प करार दिया। यह उसके लिए आसान नहीं होने वाला है। मौजूदा Sirpur विधायक कोनेरू कोनप्पा एक अनुभवी हैं और तीन बार इस निर्वाचन क्षेत्र से जीत हासिल कर चुके हैं। प्रवीण के पास एक ठोस आधार है, लेकिन आलमपुर उनके लिए बेहतर हो सकता है क्योंकि यह एक एससी निर्वाचन क्षेत्र है, Sirpur स्थित एक पत्रकार का कहना है। कुमार का कहना है कि वह अनुसूचित जाति और अनारक्षित निर्वाचन क्षेत्र के बीच अंतर करने को तैयार नहीं है। एक उम्मीदवार अपने सामाजिक मार्करों की परवाह किए बिना एक उम्मीदवार होता है। इसके अलावा मैं इस रूढ़ि के आगे झुकना नहीं चाहता कि एक दलित व्यक्ति केवल एससी निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ सकता है। हालांकि कुमार आलमपुर को दूसरे विकल्प के तौर पर रख रहे हैं। आलमपुर टेबल से बाहर नहीं है। मैं आगामी चुनावों में दो निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ने पर विचार कर रहा हूं, लेकिन अभी तक कुछ भी निश्चित नहीं है, उन्होंने टिप्पणी की। 2021 में उनके बसपा में शामिल होने के बाद से तेलंगाना में माला और मडिगा की एससी उपजातियों के बीच अंतर बढ़ गया है। मडिगा कई वर्षों से इस आधार पर एससी वर्गीकरण की मांग कर रहे हैं कि माला सभी लाभों का आनंद ले रही है।
तेलंगाना कांग्रेस प्रमुख रेवंत रेड्डी या मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव केसीआर की तरह प्रवीण ने भी अपनी राजनीति को समझाने के लिए इतिहास पर भरोसा किया है। तेलंगाना में हमारे पास बहुत सारे बहुजन आइकन हैं, लेकिन उनका इतिहास उनके समुदाय के लोगों को कभी पता नहीं चला। हमने पाया कि तीन सौ बावन वर्ष पहले एक बहुजन शासक था, उनका नाम सरदार सरवई पपन्ना था। उन्होंने मुगल बादशाहों से लड़ाई की और तेलंगाना में अपना छोटा राज्य स्थापित किया। उनकी हत्या कर दी गई। मुगल शासकों ने उन्हें दंडित किया। उन्होंने फरवरी 2023 में द कारवां के साथ एक साक्षात्कार में कहा, यह और भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि Sirpur कोमाराम भीम आसिफाबाद जिले का एक हिस्सा है, जिसका नाम क्रांतिकारी गोंड नेता के नाम पर रखा गया है। पूर्ववर्ती हैदराबाद राज्य में निजामों के अधीन मोखासियों, जो गोंड राजाओं के अधीन थे, ने स्वतंत्रता का आनंद लिया, जिसे निजाम शासन लागू होने से झटका लगा। उस समय कोमाराम भीम ने जोड़ेघाट, आधुनिक Sirpur से पैंसठ किलोमीटर दूर के आसपास के बारह गांवों को गोंड राज घोषित किया और अधिकारियों को एक अल्टीमेटम भेजा। गोंड राज के विचार ने वास्तव में हैदराबाद राज्य को हिलाकर रख दिया। भांग्या भुक्या ने अपनी पुस्तक the roots of the periphery a history of the Gonds in Deccan India में लिखा है। समसामयिक राजनीतिक परिवेश में R S Praveen Kumar वंचित जातियों के पक्ष में स्थापित व्यवस्था को हिलाने के इच्छुक हैं। प्रत्येक भूमिहीन घर को एक एकड़ जमीन, पोडू भूमि आवंटित करना, पाँच साल में एक लाख नौकरियां पैदा करना और मुफ्त स्वास्थ्य देखभाल, ये सभी Telangana BSP के वादों का हिस्सा हैं। वह स्थानीय इतिहास से सीख ले रहे हैं और कई साक्षात्कारों में यह स्पष्ट कर चुके हैं कि वह मनुवाद को मिटाने की अपनी राजनीति को समझाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। Sirpur ने 2014 में पहले ही बहुजन समाज को एक लहर दे दी है। ऐसे में वहां से चुनाव लड़ना उचित है और हमें बहुत अधिक समर्थन मिल रहा है। इसके अलावा mayawati ने कांशीराम की राजनीति का अनुसरण करने के लिए मुझ पर भरोसा किया और इसलिए मुझे मुख्यमंत्री पद का चेहरा घोषित किया। उन्होंने निष्कर्ष निकाला।